नमस्कार दोस्तों, welcome to VR Astro. VR Astro में आपका स्वागत है। यूनिक टॉपिक है ये। अ, आज हम लोग बात करेंगे मंत्रा की, एक ऐसे मंत्र की अ, जो हमें बहुत एक एक्सट्रीम डिफरेंट लेवल पे लेके जाता है। खास करके लग्ना को जब भी मजबूत करने की बात आती है, जब आप अपने लग्न के ऊपर, सेल्फ के ऊपर काम कर रहे होते हैं, तो ये मंत्र बहुत काम करता है। लेकिन अ, किसी भी मंत्र को जप करने से पहले उसकी विधियाँ और उसको समझने की जरूरत है। जब हम बोलते हैं कि gayatri mantra आप जप करें, तो सबसे पहले समझें कि वेदा में जब gayatri mantra लिखा, जो लिखा गया है उसमें ओम नहीं है। और मैं बार बार कहता हूँ, ओम ट्वेल्थ हाउस को एक्टिवेट करता है और ट्वेल्थ हाउस अकेलेपन का है, लॉस ऑफ वेल्थ का है, तो उससे आपको दिक्कत हो सकती है। इसलिए डे टाइम में ओम की चैंटिंग ना करें, मॉर्निंग में करें या इवनिंग में करें। तो विदाउट ओम जो है आप पूरे मंत्र को पढ़ते हैं। और अ, इस मंत्र के साथ एक खासियत क्या है कि आप इसको ऐसे ही अनायास कभी भी स्टार्ट नहीं कर सकते हैं कि आज मुझे मन किया तो स्टार्ट कर देते हैं, कल मन किया तो बंद कर देते हैं। इसके लिए आपके जो प्रोसेस है, या तो अगर आपके दीक्षा गुरु हैं, तो अगर आपसे दी, उनसे दीक्षा मिली हुई है तो तो अच्छी बात है, आप इसका जप करें। नहीं तो एटलीस्ट मंदिर में जाएँ और पुरोहित से जो है संकल्प ले लें। कहें आप जो पुरोहित है, पंडित जी हैं, उनसे कहें कि भाई हमें इसके लिए संकल्प करा दें। और संकल्प में आप कह सकते हैं यथाशक्ति, अगर किस दिन मिस भी हुआ तो कोई बात नहीं। लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर gayatri mantra आप जप करते हैं तो लग्न मजबूत होता है और सभी देवी देवताओं का आशीर्वाद आपको मिलता है। उसके लिए जरूरी यह है कि आप समझे कि यह है क्या। तो आप जब हम बोलते हैं ओम भूर्भुवः स्वः, तो मैं ओम को उसमें माइनस करता हूं, जैसा मैंने आपको पहले भी कहा है। जब हम बोलते हैं भू की बात करते हैं तो ये भूलोका की बात हो रही है कि भाई भूलोका, जिस लोक पे हम रहते हैं, जिस जो फिजिकल प्लेन है जहां हमारा एग्जिस्टेंस है, हम उसकी बात कर रहे हैं। भू भुवर भुवर स्व, सो जो दूसरा वर्ड है वो आपको अंतरिक्ष को दिखाता है। जो एक हमारा भूलोका हो गया, एक अंतरिक्ष जो हम देख रहे हैं, और एक स्वर्ग लोका है, स्वर्लोका जिसको हम बोलते हैं। तो ये तीन शब्द है। फिर हम कहते हैं तत्सवितुर। जो तत्सवितुर का जो त है वो गणेश जी की हम आराधना करते हैं और गणेश जी जो है हमें लाइफ में सक्सेसफुल बनाए, हमारी बुद्धि अच्छी करे, उसके लिए हम उनकी आराधना करते हैं। तत्स, जो बाद का तत्स बोलते हैं, आधा त और स, वो नरसिंह देव के लिए है, जिनकी हम आराधना करते हैं पराक्रम के लिए, जो विजय पाने के लिए आ, आ, राक्षसों के ऊपर हम कह सकते हैं कि सारे देवी देवताओं उस चीज को दिखाते हैं। तत्स वी, जब हम वी बात करते हैं तो हम विष्णु जी की बात करते हैं। तुर मतलब शिव, शिव शक्ति।
और ये जब आप तत्सवितुर जब आप बोलते हैं तो आप इन चारों देवताओं का आह्वान करते हैं कि हे गणेश जी आप आए, हमें सद्बुद्धि दें, हमें सफलता के लिए मार्ग दिखाएं। नरसिंह देव को जो एनर्जी हमें चाहिए होती है उनसे, जो एक पराक्रम हमें चाहिए होता है उसके लिए, विष्णु जी जो हमारे सस्टेनर हैं, और शिव जी जिनको लोग कहता है डिस्ट्रॉय, कि हमारी कुरीतियां जो अंदर की हैं उसको जो डिस्ट्रॉय करने के लिए है। तो ये सब एक साथ मिलकर हमारी जो है वो रक्षा करे और हमें अपने रास्ते पे आगे लेकर के जाएं, उसके लिए तत्सवितुर। वरेण्यम जब हम बोलते हैं तो वरेण्यम जब पहला जो अक्षर है वो कृष्ण जी का आह्वान हम करते हैं कि कृष्ण जी आए। और कृष्ण जी में जो सबसे ज्यादा है उनकी योग शक्ति, परम योग शक्ति, तो उनकी आराधना करते हैं। रे जब हम बोलते हैं तो माँ राधा को हम पुकारते हैं प्रेम के लिए। आ, वरेण्यम नी जो है वो माँ लक्ष्मी के लिए है, जिनको धन के लिए आराधना, अर्थ के लिए आराधना हम करते हैं। वरेण्यम यम जो है वो अग्निदेव के लिए, जो तेज एक शक्ति जो हमें चाहिए होता है, जो जो हमारे, जब आप पूरे चक्रा की बात करेंगे तो हार्ट चक्रा में जो है उसके लिए अग्निदेव को जो उनको उनकी आह्वान की जाती है। तो वरेण्यम में कृष्ण जी, माँ राधा, माँ लक्ष्मी, हम यम की बात करते हैं, अग्निदेव की बात करते हैं, और इन सबको हम आह्वान करते हैं कि आकर के हमारे सफलता के लिए हमें आशीर्वाद दे और हमें आगे लेकर के जाए। उसके बाद वरेण्यम वर्गो, जब वह हम बोलते हैं तो इंद्रदेव को हम बुलाते हैं प्रोटेक्शन के लिए, इंद्रदेव हमारे प्रोटेक्शन के लिए। रगो जब बोलते हैं तो मां सरस्वती को हम आह्वान करते हैं नॉलेज के लिए, हम कि हमें कितना, हमें जो नॉलेज चाहिए इस संसार में सस्टेन करने के लिए, वो नॉलेज मां सरस्वती हमें दें। उसके लिए वर्गों में जो रगो है वो मां सरस्वती के आह्वान के आह्वान कर, का आह्वान करते हैं। उसके बाद ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वर्गो, फिर वर्गों के बाद देवस्य हम बोलते हैं। देवस्य में दे जो है माँ दुर्गा के लिए, उस शक्ति के लिए है जो पराशक्ति है, जो सबसे ऊपर है। जब हमारे तीनों देवता जब जब प्रॉब्लम में आते हैं तो माँ दुर्गा आती हैं और उनको हेल्प करती हैं। लेकिन इसमें जो हम बोलते हैं देवस्व, वह जो है वो हनुमान जी के लिए। और हनुमान जी शक्ति के परिचायक नहीं है, शक्ति तो माँ दुर्गा के पास है। हनुमान जी तो भक्ति के लिए जाने जाते हैं, राम भक्ति के लिए। मेरे आराध्य देव श्री राम के जो भक्त हैं, हनुमान जी की आह्वान हम करते हैं कि हे प्रभु, हमें बस आप भक्ति मार्ग दिखाएं, हमें वो भक्ति हमारे अंदर वो जगाएं जो प्रभु श्री राम तक हमको लेकर के जाए। देवस्य की जब स देवस्य, स्य की जब हम बात करते हैं तो जो हमारी धरती है, धरती माँ, जो इन सब चीजों को होल्ड करके रखती है, उन उनकी आह्वान हम करते हैं। धीमहि, तो ये धी जब लिखते हैं, द थ ध धी, तो हम सूर्यदेव, सूर्यदेव है जो हम सबको इस संसार में जो एनर्जी के सोर्स है। आपको भी पता होगा कि हम जिस तिथि को बॉर्न होते हैं, मैं बार बार कहता हूँ वो तिथियां बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, और वो सूर्य और चंद्रमा के डिस्टेंस पे डिपेंड करता है, चंद्रमा से कितना वाटर हमें मिल रहा है और सूर्यदेव जो है वो कितनी सनलाइट दे रहे हैं, उसी से एक पौधा, बीज जो है वो पौधा बनता है, उसी से हमारा जन्म होता है। तो धी जो है वो हम सूर्यदेव की आराधना करते हैं, वो जो हमारे लाइफ फोर्स है, जो हमें चलाते हैं। म जो है प्रभु श्री राम है, और प्रभु श्री राम ईश्वर के रूप में आप ना देखें, आप देखें वो हमारे ईश्वर हैं, सबके आराध्य देव हैं, लेकिन हम बोलते हैं पुरुषोत्तम राम, जो उनकी जो कैरेक्टरिस्टिक है, जो उनका अपना एक कैरेक्टर है, जो वो धर्म को लेकर के चलते हैं, धर्म का पालन करते हैं, जो हमें सिखाते हैं, उस चीज जो उनकी एक, एक अपनी वैल्यूज है जिसको वो थ्रू आउट लाइफ कैरी करते हैं, वो सीखने के लिए हम प्रभु श्री राम की आराधना करते हैं कि वो सब हमारे अंदर आए। और धी मही ही जो है मां सीता है। देखिए मां सीता देवी और प्रभु श्री राम की पत्नी के अलावा हमें समझना चाहिए कि तपस्या, जो तप बल कहते हैं, अगर वो देखना है तो मां सीता में है। राजा जनक, जिनको कहा जाता है कि चलता फिरता जो है अपने आप में वो शरीर क्या, वो तो आत्मा है, और उनसे ज्यादा ज्ञानी उनकी पुत्री, और जंगल में तप कर रही है धर्म के लिए, तो जो तपोबल है वो मां सीता से हमें मिलता है। धियो यो न, सो ये जो धी है जिसमें आप फरसी कार लगाते हैं, ये चंद्रमा के लिए, जो पहला धी में ही था वो सूर्य में था, और ये अभी चंद्रमा के लिए। और चंद्रमा जो हमेशा कहता हूं, जहां सूर्य जो है वो प्रकाश की बात होती है, चंद्रमा जो है वो माता की तरह शीतलता लेकर के आती है। जब दिन भर काम करके आप लौटते हैं तो अपने आंचल से आपके चेहरे को पोंछते हुए आपसे पूछती है कि कैसे हो, क्या खाओगे। तो ये जो कामनेस है ये चंद्रमा से हमारे मन को चाहिए, ताकि हम एक स्थिर मन के साथ जो है डिसीजन ले सके। यो, यो जो है यो यामा के लिए है, जो काल शक्ति है, उनको हम इनकी आह्वान करते हैं। धियो यो। दूसरा यो जो है वो ब्रह्मा जी के लिए। मैंने कितनी बार कहा है कि इन दोनों में आपस में रिलेशन है, बहुत सारे वीडियोस मैंने एक्सप्लेन किया है। और ब्रह्मा जी को क्रिएटर कहा जाता है, वो क्रिएट करते हैं, तो वो क्रिएशन की जो एबिलिटी है वो हमारे अंदर चाहिए। मतलब आप सोचो कि अगर आप ये मंत्र जाप करते हो और प्रोजनी में इशू है, तो ये मंत्र जाप करने से आपको उसमें भी सहूलियत मिलेगी, आपको एक तरह की रेमेडी है आपके लिए। न जो है वो वरुण देव के लिए। और वरुण क्या है, जब हम वरुण देव की बात करते हैं तो इमोशन की बात करते हैं, इमोशनल एक्सपीरियंसेस की बात करते हैं। उसके बाद प्रचोदयात, प्र क्या है, अगर मैं प्र की बात करूं तो ये नारायण देव हैं, जिनको हम नारायण देव जो सस्टेनर है हमारे, उनकी आवाहन, जो मुझे लगता है कि एक तरह के रोल मॉडल है सबके लिए। चो जो है वो हम ब्रेवरी के लिए, हयाग्रीवा करके थे, उनको ब्रेवरी के लिए, अपनी बहादुरी के लिए, क्योंकि ये सब चीज से हम ये एनर्जी इस तरह की पाने चाहते हैं। द जो है वो विजडम के लिए होता है, हमसा को हम बुलाते हैं, नॉलेज, विजडम, हमारा, हमारे सोचने की शक्ति, तार्किक ही नहीं, जो एक वो तो इंटेलेक्ट से ऊपर जब नॉलेज की बात होती है तब हम उनको, उनके आह्वान करते हैं। प्रचोदयात, यत जो है वो तुलसी, जो आप देखते होंगे तुलसी माँ, अगेन शक्ति, पावर, सेवा भाव जो है, सेवा शक्ति जिसको हम लोग बोलते हैं, उनकी आह्वान हम लोग करते हैं। अगर आप समझे तो ये मंत्र अलग अलग देवताओं के रूप, देवता के अलग अलग रूपों को हम आह्वान करते हैं खुद के ब्लेसिंग के लिए कि हे प्रभु, हमें ऐसी ऐसी शक्तियां जो हमारे अंदर की कुरीतियां मारकर हमें धर्म के मार्ग पर चलते हुए मोक्ष की ओर अग्रसर करे, ताकि अंत में जो है हम श्री हरि से मिल पाए। और ये समझना इसलिए भी जरूरी है, मैं बार बार कहता हूं, जब मैं कंसल्टेशन में मंत्र देता हूं तो लोगों को बोलता हूं कि अगर आप माँ दुर्गा की आराधना कर रहे हैं, अगर आप सिंपल ओम दुर्गा नमः का भी चैंट कर रहे हैं या पंचाक्षरी मंत्रा का चैंट कर रहे हैं, अपनी आंखें जब बंद करें तो शिव जी को जिस रूप को आप, आप, आप जो कनेक्ट फील करते हैं, पसंद करते हैं, उस रूप को जो है जरूर ध्यान करें। माँ दुर्गा को आप इमेजिन करें। उसी तरह जब आप इस मंत्र को पढ़ रहे होते हैं तो हर एक शब्द, हर एक अक्षर के साथ आपको वो देवता आपके दिमाग में आने चाहिए। धीरे धीरे प्रैक्टिस करते करते हो जाएगा और तब जो आपके अंदर एक पावर आएगी कि संसार में किसी भी तरह की कठिनाई है तो उससे आप लड़ सकते हैं, उस पर आप विजय पा सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि ये मंत्र का जो एक, एक छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया होगा। आगे चल के हम लोग और अलग-अलग मंत्रों पे भी बात करेंगे। इसी के साथ आज विदा लेता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।